Hello friends, welcome to my YouTube channel. मैं हूं Divya Sharma. आज मैं आपको बताने जा रही हूं, अगर आपको भी पैरों के तलवों के इन हिस्सों में दर्द होता है जो आपको पिक्चर में दिखाया जा रहा है, दर्द होता है या खिंचाव जैसे ऐसे लगता है कोई खींच रहा है, आपस में स्किन को खींच रहा है, ऐसे दर्द फील होता है, तो ये वीडियो आपके लिए बहुत करते हैं वीडियो के टॉपिक के बारे में। लेकिन उससे पहले आपको बता दूं कि मैं आपको कितने क्वेश्चनों को, कौन कौन सी बातों को इस वीडियो में सॉल्व करने वाली हूँ। सबसे पहले मैं आपको एक इलाज बताऊंगी इस वीडियो में जो कि ये तलवों के दर्द और खिंचाव को दूर करेगा। इसके अलावा बताया जाएगा कि ये किन कारणों से होता है, कौन सी चीजें आपको नहीं खानी और कौन सी चीजें आपने जरूर खानी है, इसमें तेल कौन सा यूज करना है और वो तेल किस तरीके से बनाया जाएगा। इसके अलावा एक्सरसाइज कौन सी करनी है। स्टार्ट करते हैं वीडियो को। सबसे पहले बता दूं, इस वीडियो को दो हिस्सों में मैं डिवाइड करना चाहूंगी। एक हिस्सा यानी कि अगर आपके पैरों के तलवों के इन हिस्सों में कभी कभार ही दर्द होता है, यानी कि जब आप ज्यादा चल लिए, ज्यादा घूम लिए, किसी दिन ज्यादा घूमना पड़ रहा है, किसी दिन ज्यादा चलना पड़ रहा है, आपकी रूटीन लाइफ में दर्द नहीं होता, लेकिन किसी दिन बहुत ज्यादा चलने से ये दर्द होता है, तो ये कोई मेजर प्रॉब्लम नहीं है, क्योंकि जिस दिन आप ज्यादा चले हैं तो ये दर्द हुआ है, ये दर्द आपके रेगुलर नहीं है, तो आप इस चीज की टेंशन बिल्कुल नहीं लें। ये कोई मेजर प्रॉब्लम नहीं है। घर पे आइए, गुनगुने पानी से बाथ लीजिए, नहाइए, उसके बाद सरसों के तेल की मालिश कर लीजिए पैरों पे। कोई नॉर्मल बनाने की तेल की जरूरत नहीं है, नॉर्मल तेल लीजिए और मालिश कर। ये तो वो है जिनके कभी कभार दर्द होता है, जब वो ज्यादा चलते हैं, ज्यादा घूमते हैं, ज्यादा खड़े रहना पड़ता है। लेकिन इसी के दूसरी तरफ अगर ये दर्द रेगुलर रहता है बिना किसी कारण से, यानी कि आपकी रूटीन लाइफ में ही आपको दर्द हो रहा है, जो आप काम कर रहे हैं उतने में ही दर्द हो रहा है, सोते हैं तब भी आपको ऐसे ही लगता है कि पैरों के तलवों के इन हिस्सों में दर्द या खिंचाव फील हो रहा है, तो ये वीडियो आपके लिए बहुत खास है और एंड तक आप जरूर देखिए। तो सबसे पहले बात करते हैं किन कारणों से हमारी बॉडी में ये चीज़, ये दर्द होता है। तो बॉडी में जब वात, वाई बढ़ जाती है तो ये दर्द होता है। तो किन चीज़ों को नहीं खाना, तो सबसे पहले बता दूं कि चावल नहीं खाने, आलू नहीं खाने, बैंगन नहीं खाने, फूलगोभी, ब्रोकली या फिर पत्ता गोभी नहीं खानी, कच्चा केला नहीं खाना, यानी कि वात वाली जितनी भी चीजें होती हैं वो आपने नहीं खानी। इसके अलावा वो इलाज कौन सा है जो आपने जरूर करना है। आप मान लीजिए आपने दो चम्मच इक्वल क्वांटिटी में लेना है तो आप कितना भी स्टोर कर कर रख सकते हैं, लेकिन इसके रिजल्ट आपको थोड़े टाइम में मिल जाएंगे, तो बहुत ज्यादा क्वांटिटी बनाकर रखने की जरूरत नहीं है। आपने दो चम्मच हल्दी पाउडर ले लेना है नॉर्मल, दो चम्मच मेथी का पाउडर तैयार कर लीजिए वो ले, दो चम्मच आपने सौंठ पाउडर लेना है। सौंठ वही चीज है, अदरक को सुखाते हैं और उसका पाउडर तैयार कर लेते हैं, तो वो सौंठ पाउडर हो गया। तीनों चीजों को दो दो चम्मच ले लिया और इनको मिक्स कर लिया आपस में, और टीस्पून जो होता है उसका भी एक बटा चार हिस्सा, यानी कि एक टीस्पून।
उनका चौथा हिस्सा आपने शाम की चाय के टाइम, चाय नहीं पीनी, नॉर्मल पानी के साथ इसको ले लीजिए। ये ट्रीटमेंट आपने करना है। अगर आप एक वीक के लिए कर लेते हैं तो ये दर्द खिंचाव बिल्कुल दूर हो जाएगा। इसके पीछे कारण ये है कैसे काम करता है ये, आपकी बॉडी में वात बढ़ी हुई है, वाई बढ़ी हुई है, हल्दी दर्द को दूर करेगी, मेथी दाना और सौंठ बॉडी में जितनी भी वात होती है उसको दूर करता है। यही ट्रीटमेंट घुटनों के दर्द के लिए भी बहुत कारगर है। इसके अलावा हमारी बॉडी में विटामिन डी थ्री और पोटेशियम की कमी के कारण भी कभी-कभार ये दर्द होता है। इसीलिए आपने विटामिन डी थ्री के लिए क्या करना है, अगर आप नॉन वेजिटेरियन हैं तो फिश खाइए, एग ले सकते हैं। अगर आप वेजिटेरियन हैं तो गाजर का जूस पी लीजिए या फिर मिल्क के कितने भी प्रोडक्ट आते हैं वो यूज कीजिए, पनीर, दूध, टोफू जो भी लीजिए। इसके अलावा ये तो चार ऐसी चीजें हो गई जो विटामिन डी थ्री की कमी को पूरा करेंगी। अब आपको चार चीजें ऐसी बता रही हूँ जो बॉडी में पोटेशियम की कमी को पूरा करती हैं, यानी कि आपने तरबूज खा सकते हैं, बहुत सारा पोटेशियम होता है। आप चुकंदर का जूस पी सकते हैं, चुकंदर की सैलेड खा सकते हैं। इसके अलावा आप कोकोनट वाटर पीजिए, इसमें बहुत बहुत सारा पोटेशियम होता है। केला भी बहुत सारा पोटेशियम का सोर्स है, लेकिन कच्चा नहीं, पका हुआ केला ही आपने खाना है जो पूरा मीठा हो चुका होता है। ये चार पोटेशियम की चीजें आपको बताई हैं और चार विटामिन डी थ्री की। ये नहीं कि रेगुलर ही आपने आठ की आठ चीजें फॉलो करनी है, किसी दिन दो कर लीजिए, किसी दिन तीन कर लीजिए, इस तरीके से इस ट्रीटमेंट को फॉलो कीजिए। अब बात करते हैं एक्सरसाइज कौन सी करनी है, तो आपने सीधे लेट जाना है, उसके बाद अपने पैरों से साइकिलिंग करनी है, पैरों को हिलाना है और साइकिलिंग की तरह जैसे साइकिल चलाते हैं उस तरीके से ये एक्सरसाइज आपने करनी है। अपनी टांगों की एक्सरसाइज हुई, लेकिन ये एक्सरसाइज जब आप कर रहे हैं तो आपके पैर भी पूरी तरह से मूव करने चाहिए। अब बात करते हैं तेल कौन सा यूज करना है। आपने क्या करना है, लाल बॉटल लेनी है, कांच की लाल बॉटल होनी चाहिए, कांच की लाल बॉटल। उसके अंदर आपने सरसों का तेल जो होता है आधा फिल करके धूप में रख देना है। वो धूप में रखना है 40 दिन के लिए। सन थेरेपी के थ्रू आपके पैरों के तलवों का ट्रीटमेंट हो रहा है। ये 40 दिन में कंप्लीट तैयार होता है, लेकिन आप 20 दिन के बाद इसे यूज करना शुरू कर सकते हैं। इसको किसी भी लकड़ी की चीज पर ही रखें, सीधा फ्लोर यानी धरती पर नहीं रखना। इस तेल की मालिश आप दोपहर के टाइम कभी भी कर लीजिए, लेकिन रात के टाइम नहीं कर, यानी जब ठंड के टाइम हो जाता है, चाहे गर्मियां हैं, पर रात के टाइम गर्मियों में भी इस तेल की मालिश आपने नहीं करनी। किसी दिन अगर आप भूल गए तो रहने दीजिए, पर रात के टाइम नहीं कीजिए। दोपहर के टाइम किसी टाइम भी आप कर सकते हैं, सुबह के टाइम आप कर सकते हैं। इन तरीकों को फॉलो करके आप अपने पैरों के तलवों के दर्द को, उनमें होने वाले खिंचाव को दूर कर सकते हैं। बहुत आसान सा तरीका है जो आपको मैंने इस वीडियो में बताया है। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो लाइक ज़रूर करिएगा और अपने फ्रेंड्स के साथ ज़रूर शेयर करिएगा।
मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अगर अब तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन पर ज़रूर प्रेस कर लीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए stay healthy, always be happy. Thank you for watching my video. Okay, bye.